Hello my dear student, welcome to Agri Power Jaipur. और ये मॉक नंबर जो है थर्टीन है। आरपीएससी स्पेशली जो टारगेटेड है वो आरपीएससी डब्ल्यू है और आज का जो है स्टेटिक्स का है क्वेश्चंस जो हम ले रहे हैं। और ये आए हुए एग्जाम में है और किस एग्जाम में आए हुए हैं, आरपीएससी डब्ल्यू। आरपीएससी डब्ल्यू के एग्जाम में ही ये आए हुए क्वेश्चंस हैं स्टेट के, ध्यान रखें। और आपका जैसा कि पता है कि अट्ठाईस मई को जो है आपका एग्ज़ाम है, तो उसके लिए टेस्ट सीरीज भी आपको ज्वाइन करनी है। यदि आप तैयारी कर रहे हैं तो प्रैक्टिस के लिए आपको टेस्ट सीरीज जरूर ज्वाइन करनी चाहिए। पहला क्वेश्चन है, which of the following is one dimensional diagram. देखो, pie chart, bar diagram, histogram और सिलेंडर। तो इसमें जो आंसर जाएगा वन डायमेंशनल मतलब जो है आपके बार डायग्राम जो होते हैं वो वन डायमेंशनल होते हैं और आपके जो पाई चार्ट होते हैं ये टू डायमेंशनल होते हैं, ठीक है, ये ध्यान रखें। बार डायग्राम जो है आपने देखे होंगे इस टाइप के जो है रहते हैं, ये ऐसे इस टाइप से जो है ना, इस टाइप के जो है रहते हैं, ये आपके बार डायग्राम होते हैं, ठीक है। देख लेते हैं, one dimensional diagram is most common type of diagram in practice, bar diagram, और pie diagram are the most common two dimension होता है, ठीक है, ये ध्यान रखना है। इसमें क्या पता एग्जाम में आपसे पाई डायग्राम का पूछ ले आपसे। क्वेश्चन नंबर टू, ये भी एक बहुत अच्छा क्वेश्चन है। The correct relationship between arithmetic mean, geometric mean और हार्मोनिक मीन, ठीक है। तो इसमें जो आंसर है वो क्या जाएगा आप देख सकते हैं। इसमें जो आंसर जाएगा बराबर इक्वल वाला तो हो ही नहीं सकता है। दूसरा अरिथमेटिक मीन हमेशा ज़्यादा होता है, तो इसका जो आंसर है वो क्या जाएगा, फोर जाएगा। तो ध्यान रखें भाई, the correct relationship between arithmetic mean और जियोमेट्रिक मीन और हार्मोनिक मीन, इसका जो आंसर है वो क्या जाएगा प्यारे विद्यार्थियों, ये इसका जो है इसमें अरिथमेटिक मीन जो है ग्रेटर देन होता है जियोमेट्रिक से, और जियोमेट्रिक जो है ग्रेटर देन होता है हार्मोनिक मीन से। ये थोड़ा सा आपको याद रखना है इस चीज़ के बारे में, है ना। आपको एग्जाम की दृष्टि से इंपॉर्टेंट है और आपको टेस्ट सीरीज जो है ये ज्वाइन करनी चाहिए, ध्यान रखें आपको टेस्ट सीरीज भी आपको ज्वाइन करनी चाहिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, फिर अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। क्वेश्चन नंबर थ्री, ये थोड़ा सा समझने का है। क्वेश्चन नंबर जो थ्री है इसको थोड़ा सा समझेंगे हम कि इसमें क्या कहना चाह रहा है, इसको हम थोड़ा सा देख लेते हैं। देखिए, the mean of eleven number is seven. पहले तो आपको पता होना चाहिए कि मीन क्या होता है। जो भी आपकी जो वैल्यूज़ दी हुई होती हैं उन वैल्यूज़ को जोड़ना रहता है। जितने भी नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस आपके जो है सैंपल्स जो दिए हुए रहते हैं उनका टोटलिंग करनी है और डिवाइड करना है, और जितने सैंपल्स आपको दे के रखे हैं उससे, है ना। यानी कि जो इसकी मीन की यदि मैं बात करूं तो ऐसा हम कह सकते हैं मीन बराबर सम ऑफ, इस क्वेश्चन को समझना ध्यान से, ये इस पर बेस आपको और क्वेश्चन पूछा जा सकता है। Sum of the observation, sum of the observation और डिवाइड करना है इसको नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन से, नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस, है ना, तब ये मीन आएगा। अब देखो इसमें क्या देके रखा हुआ है, mean of 11 numbers is 7, यानी कि कोई भी एक है और जो 11 नंबर्स हैं, कितने नंबर्स हैं, 11 नंबर्स हैं और उसका मीन कितना है, 7 है। इसका मतलब हम ये कह सकते हैं कि जो सम होगा वो सम आप जो है पता लगा लोगे इसका, तो सम कितना होगा भाई, ये इसका जो सम होगा वो कितना होगा, 77। यहाँ तक क्लियर है भाई। एग्जामिनर ने क्या दिया हुआ है, the mean of 11 numbers is 7। 7 तो क्या है, मीन है किसका, जो 11 नंबर्स दिए हुए हैं उनका, ठीक है, यहाँ तक क्लियर है, है ना। If one of the following number 13 is deleted, अब देखो जो ये, ये 11 नंबर्स जो देके रखे हुए, तो कोई भी 11 नंबर्स हो सकते हैं, उसमें से एक नंबर था 13 और 13 को क्या है, डिलीट कर दिया गया है। जैसे कि मानो कोई एक नंबर था आपका एच वन, एच टू, ऐसे आप जोड़ते जाओ, है ना, H three, H four, H five, H six, इसी प्रकार से जो है आप जोड़ते जाओगे तो इसमें एक नंबर है जो, जो मान लो वो 13 है, जो 11 वैल्यू है उसमें 13 है, तो वो उसको क्या किया गया है, डिलीट कर दिया। अब जब एक नंबर को डिलीट कर दिया, पहले कितने नंबर थे, 11, और एक नंबर को डिलीट कर दिया, इसका मतलब जब डिलीट किया तो इसका मतलब ये जो है इसका जो सम है, इन सभी 11 नंबर का सम है वो भी तो कम हो जाएगा, और वो कितना हो जाएगा, 4 और 6, यानी कि जितनी भी बाकी की जो नंबर्स बचे, जो आपके आ, कितने बचे, जब एक 13 नंबर वाले को डिलीट कर दिया, मतलब सिंगल को डिलीट कर दिया तो 10 बचे। यही तो कहना चाह रहा है, what will be the mean of remaining 10 numbers, है ना। 10 नंबर्स जो बचे हैं उसका आपको मीन ज्ञात करना है, और मीन का मैं फॉर्मूला बता चुका हूँ। मीन का फॉर्मूला क्या होता है, सम ऑफ द ऑब्जर्वेशंस। तो जो 10 नंबर है उसका ऑब्जर्वेशंस कितना निकाला हमने अभी, 64, ये लो हमने 64 रख दिया। नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस कितने बचे अब, 10 बचे, तो आंसर क्या आ गया, 6.4। ठीक है, ये ध्यान रखें। ये देखो मैंने थोड़ा सा हिंट दे दिया, लेकिन आपको ये खुद को समझना होगा। ये क्वेश्चन बहुत शानदार है, मुझे पता है कि आप काफ़ी विद्यार्थियों को ये समझ में नहीं आया होगा, फिर भी आप एक बार कोशिश करें इसको समझने की, आप कहीं से पढ़ने की, तब आपको और क्लियरली समझ में आएगा। बाकी इसके ऊपर मैं वीडियो डाल दूंगा तो और भी आपको क्लियर हो जाएगा।
R P S C W targeted जो टेस्ट सीरीज है वो फोर नाइन नाइन रुपीज़ में है, ये ध्यान रखें। हिंदी और इंग्लिश, मेनली इंग्लिश मीडियम। और इसके साथ ही इसमें मैंने कुछ नोट्स भी डाले हैं, नोट्स भी आपको मिल जाएंगे, निश्चिंत रहें, आपको नोट्स भी मिलेंगे इसमें। अब जैसे ये, ये देखो, ये आ गया अरिथमेटिक मीन का फॉर्मूला, और जैसे जो भी ऑब्जर्वेशंस दे के रखे हुए हैं, जैसे आपको दे, दे के रखा हुआ है कि आप कहीं स्कूल में गए तो स्कूल में आपने देखा कि पांच बच्चे कहीं और थे, छः एक ग्रुप में थे, दस एक ग्रुप में आपने बच्चों को देखा, इस प्रकार से आपने बारह देखा और पंद्रह देखा, यानी कि ये, ये क्या हो गया आपके इन टोटलों को जोड़ लो, और इसके अलावा एक दो तीन चार पाँच, ये टोटल नंबर हो गए पाँच, तो इनको जोड़ने के बाद इनका मीन आ जाएगा, है ना। इसी प्रकार से निकाला गया है। Question number four, which of the following statement is true. इसमें आपको बताना है कि स्टैटिस्टिक्स के हिसाब से कौन सा जो है सत्य है। Mode is the best measure of central tendency. देखो जो मोड है वो बेस्ट नहीं है, इसमें मीन बेस्ट है। आपको पता हो तो सेंट्रल टेंडेंसी मेजर करने के लिए mean, mode, median, geometric mean, harmonic mean, ये सब रहते हैं, ठीक है। मीन, मोड, मीडियन। अब मीन जो है वो बेस्ट मेजर है, तो इसका मतलब ये तो नहीं हो सकता, ये तो फॉल्स है। Median is not affected by extreme value. जो मीन होता है वो एक्सट्रीम जो वैल्यू रहती है उसके द्वारा अफेक्टेड नहीं होता है। हाँ ये सत्य है। मीडियन क्या होता है, व्हाट इज द मीडियन. देखो अगली लाइन में आपके देखे रखा हुआ है कि मीडियन क्या होता है। Median not influenced by extreme value because it is a positional average और middle most item of the all value. जितनी भी वैल्यूज दे के रखी हुई हैं उसकी मिडिल मोस्ट जो है वो क्या होता है, मीडियन होता है, यानी कि मध्य का। अब मीडियन में क्या है, जो एक्सट्रीम वैल्यू है इसके द्वारा अफेक्टेड नहीं होता। आप वैल्यूज कितनी भी बढ़ाओ मीडियन ज़्यादा अफेक्टेड नहीं होगा, ये कहना चाह रहा है। अगला क्या है, arithmetic mean is not affected by extreme value. जबकि जो अरिथमेटिक मीन होता है, जब आप इसके प्रॉपर्टीज पढ़ोगे, आप अरिथमेटिक मीन पढ़ोगे, तब आप इसको जानोगे कि ये अफेक्टेड होता है, ये अफेक्टेड होता है, तो इसका मतलब ये नहीं हो सकता है। तो आंसर क्या जाएगा, सेकंड जाएगा। बाकी geometric mean can be computed even if the one of the value given data is negative. नहीं, जियोमेट्रिक मीन जब कैलकुलेट करते हैं तो नेगेटिव, नेगेटिव जब वैल्यू आ जाती है तो हम कैलकुलेट नहीं कर पाते हैं। जबकि यहाँ क्या कह रहा है कि कंप्यूटेड नहीं, हम जब नेगेटिव वैल्यू देके रखी हुई होती है तो जियोमेट्रिक मीन को कंप्यूटेड नहीं कर सकते हैं, ये ध्यान रखना, ठीक है। अगला question, देखो यहाँ एक और चीज़ है, mean is the best measure of central tendency. देखो जियोमेट्रिक मीन क्या होता है, geometric mean of a series containing an observation of nth root of the product of values, ये आपका क्या होता है, जियोमेट्रिक मीन होता है। और यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट है याद रखने वाली जो है, geometric mean is used in study like bacterial growth और सेल डिवीजन, यहाँ पर काम आता है, तो ध्यान रखना ये आपसे पूछा जा सकता है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। अगला क्वेश्चन, आ, ये आ, थोड़ा सा ये जो है ये क्वेश्चन है, आ, इसको थोड़ा सा यहाँ देख लेते हैं। यहाँ ये देखो ये क्वेश्चन पाँच यहाँ से स्टार्ट हो रहा है। Consider of the following statement, आप इन स्टेटमेंट को पढ़िए और इसमें क्या कह रहा है, which one which of the above statement is correct, कौन सा सही है। पहला, if ten is added to each entry on a list then average increases increase by ten. देखो ये क्या कह रहा चाह रहा है कि जो आपका जो औसत है, या हम कह सकते हैं कि जो एवरेज है, उसमें आपने जितनी भी एंट्रीज थी, मानो दस कोई एंट्रीज थी और उसमें आपने प्रत्येक में दस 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 ऐड किया, तो एवरेज कितना इंक्रीज होगा, तो ये भी उतना ही इंक्रीज होगा जितना ऐड किया है। तो ये ध्यान रखें, इसका मतलब ये तो ट्रू है। If ten is added to each entry then standard deviation increase by ten, नहीं, स्टैंडर्ड डेविएशन में ऐसा नहीं होता है, ये ध्यान रखें। फिर इफ जब आप स्टैंडर्ड डेविएशन पढ़ोगे तो कोई एक ही जगह पर पूरी थ्योरी नहीं पढ़ाई जा सकती, आप थोड़ा सा आप सेल्फ कीजिए। इफ ईच एंट्री ऑन जो है on the list a double then average is double, same है, ऊपर वाला और नीचे वाला दोनों ही सेम है, है ना, तो दोनों ही ट्रू है, तो इसमें क्या आंसर जाएगा आपका, ये जाएगा, ठीक है भाई, ये ध्यान रखें। अब देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स यहीं स्टार्ट हो गया है, mean deviation is minimum when deviation is taken from. देखो मीन जो डेविएशन होता है यानी कि विचलन, जो माध्य जो विचलन होता है, माध्य विचलन न्यूनतम कब होगा ये पूछा है। माध्य विचलन कब न्यूनतम होगा, जब एरिथमेटिक मीन से जो है चेंजेस होगा तब होगा, ये तो याद रखना है। When deviation is taken from, जब विचलन किससे हो कि जो मिनिमम हो, तो इसका जो आंसर है वो आपको थोड़ा सा प्रॉपर्टीज पढ़नी पड़ेंगी मीडियन की। जब आप मीडियन की प्रॉपर्टीज पढ़ोगे तब आपको ये आएगा, ठीक है। अगला है which of the following statement is true, इसमें ट्रू पूछा है तो देख लेते हैं। अच्छा चार हैं तो चार में देख लेते हैं हम क्या है इसका ट्रू ऑप्शन क्या रहेगा। Standard deviation is square of variance, नहीं, standard deviation square of variance नहीं होता है, standard deviation is under root of variance होता है।
ये ध्यान रखें कि जो स्टैंडर्ड डेविएशन होता है वो क्या होता है प्यारे विद्यार्थियों, वो अंडर रूट वेरिएंस होता है, तो इसका मतलब स्क्वायर नहीं होता है। दूसरा, variance is not independent of change in origin of the data. Independent स्वतंत्र होता है क्या, नॉट, इसमें नॉट लग गया, जबकि जो वेरिएंस होता है, वेरिएंस तो ये इससे जो है independent of change in origin of data, इसका मतलब ये भी नहीं है। Question number, sorry third option पे आ जाइए। Measure of relative dispersion is coefficient of variation, है ना, ये सही है, है ना। Relative measure, measure of relative dispersion, देखो जब हम आ, जो है मेजर ऑफ डिस्पर्सन की बात करेंगे, डिस्पर्सन की बात करेंगे तो इसमें हम दो प्रकार के मेजर हम देखेंगे, two types of measure of dispersion देखते हैं, एब्सोल्यूट मेजर और रिलेटिव मेजर। तो इसमें से जो कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएंस जो रहता है वो आपका रिलेटिव मेजर होता है, ठीक है। ये हम आ, आप जब थ्योरी पढ़ोगे तो ये एकदम सही है। फिर उसके बाद covariance is measured between more than two variables, नहीं, कोवेरियंस जो है टू वेरिएबल्स में जो है ओनली मेजर किया जाता है, ये ये गलत है। तो इसका जो आंसर है वो क्या जाएगा, थर्ड जाएगा। अब देखिए ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इसको थोड़ा सा आप लिखेंगे इसको जो है फॉलोइंग डेटा कोवेरियंस देके रखा है, याद रखना भाई कोवेरियंस कितना देके रखा है एक्स और वाई के बीच। देखो कोवेरियंस दो वेरिएबल्स के बीच जो है मेजर किया जाता है। अब देखो वेरिएंस ऑफ एक्स, एक्स का वेरिएंस कितना देके रखा है चार, ये थोड़ा सा याद रखना। और वेरिएंस ऑफ वाई, तो यहाँ हम लिख लेते हैं इसको कोवेरियंस कितना देके रखा है। कोवेरियंस को जो हम जो कोवेरियंस जो रहता है उसको हम डिनोट करते हैं। देखो इसका एक फॉर्मूला होता है, the value of coefficient of correlation ये पूछा है, और कोएफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन का एक फॉर्मूला होता है आर एक्स वाई इक्वल बराबर equal S X Y divided S X dot यानी कि मल्टीप्लाई और एक्स वाई। अब यहाँ पर ये क्या है, ये आर एक्स वाई क्या होता है, कोएफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन जो पूछा गया है क्वेश्चन में, यही तो पूछा गया है कि the value of coefficient of correlation. फिर उसके बाद बात करें ये क्या है, यहाँ पर जो फॉर्मूले में ये क्या होता है, ये होता है कोवेरियंस, जो अभी हमने देखा था। देखो ये रहा कोवेरियंस जो कितना है फाइव है कोवेरियंस, और कोवेरियंस कितना दे के रखा है एग्जामिनर ने, फाइव दे के रखा है, ये बात हो गई।
ये क्या है भाई, ये सिंगल किसको डिनोट करता है, ये आपका जो सिंगल जो रहता है ये किसको डिनोट करता है, ये स्टैंडर्ड डेविएशन को डिनोट करता है। ये किसको डिनोट करता है भाई, एस मतलब स्टैंडर्ड डेविएशन है ना, ये स्टैंडर्ड डेविएशन। अब स्टैंडर्ड डेविएशन किसका, एक्स का। ये भी किसको डिनोट करेगा भाई, स्टैंडर्ड डेविएशन किसका, वाई का। ये ध्यान रखें, ये एक फॉर्मूला होता है जहां एग्जामिनर क्या पूछना चाह रहा है, आर एक्स वाई, जबकि आपको क्या दिया हुआ है, कोवेरियंस दिया हुआ है, जबकि आपको एक और चीज दी हुई है, क्या दिया हुआ है आपको एग्जामिनर ने वेरिएंस दिया हुआ है एक्स का चार और वेरिएंस दिया हुआ है वाई का नौ। और आपको एक चीज पता होनी चाहिए कि स्टैंडर्ड डेविएशन क्या होता है। स्टैंडर्ड डेविएशन जो है वो क्या होता है, अंडर रूट वेरिएंस होता है, ये आपको पता होना चाहिए। यानी कि अंडर रूट वेरिएंस होता है, यानी कि मैं ये कहूँ कि स्टैंडर्ड डेविएशन किसका, एक्स का, तो एक्स का स्टैंडर्ड डेविएशन क्या होगा, एक्स का वेरिएंस कितना है भाई, ये देखो वेरिएंस है चार, यानी कि चार, और जब अंडर रूट करेंगे तो इसका कितना आ जाएगा दो, यानी कि S D standard deviation of X कितना आ गया, दो आ गया। इसी प्रकार से स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ वाई निकाल लेंगे, और वाई कैसे निकालेंगे भाई, ये रहा वेरिएंस, अब इस वेरिएंस का अंडर रूट कर देंगे, अंडर रूट करने पर क्या आ जाएगा, एस डी आ जाएगा। इसका मतलब स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ वाई कितना आ गया, तीन आ गया, ठीक है। और यही तो फॉर्मूला में फिट करना है। कोवेरियंस कितना है, फाइव है, नीचे तीन, अब इसको डायरेक्ट मल्टीप्लाई कर दो, तीन दूनी छः, यानी कि फाइव डिवाइडेड बाई सिक्स, और इसको जब आप करोगे तो ये कितना आ जाएगा प्यारे विद्यार्थियों आपका, देखो ये कितना आ जाएगा, ये लगभग पॉइंट एट के आसपास आ जाएगा, पॉइंट एट है ना। तो इसका जो आंसर है वो क्या जाएगा, ये जाएगा। ये तो बहुत ही शानदार ज़बरदस्त क्वेश्चन है भाई, ये क्वेश्चन तो आपको होना चाहिए कि किस प्रकार से जो है ये सॉल्व किया है, ठीक है भाई। तो ये देखो क्वेश्चन बहुत अच्छे क्वेश्चन पूछे गए हैं। ये खाद्य सुरक्षा अधिकारी में भी स्टेट आपके जो है स्टेटिक सिलेबस में खाद्य सुरक्षा अधिकारी में भी, तो उसका भी ऑनलाइन कोर्स उपलब्ध है Agri Power JAIPUR ऐप पर। साथ ही मैं बता दूं टेलीग्राम चैनल आपको ज्वाइन करना है Agri Power JAIPUR, ये टेलीग्राम जो चैनल है ये भी आपको ज्वाइन करना है, इस पर ये पीडीएफ आपको मिल जाएगी। Okay my dear student, thank you for watching video, thank you for watching video.